हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको विभिन्न प्रकार के बीमा के बारे में बताऊँगी। इसमें सबसे पहला आता है स्वास्थ्य बीमा। स्वास्थ्य बीमा चिकित्सा संबंधी व्यय में वृद्धि के कारण सुरक्षा प्रदान करता है। यानी कि आजकल बीमारियों की वजह से खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इसके लिए भी हम मेडिक्लेम पॉलिसी ले सकते हैं। स्वास्थ्य बीमा ये बीमाकर्ता एवं व्यक्ति या समूह के बीच में एक संविदा होता है, जिसमें बीमाकार जो है निर्धारित मूल्य यानी प्रीमियम के बदले में निश्चित स्वास्थ्य बीमा करने का समझौता करता है। प्रीमियम की राशि का या तो एक मुश्त भुगतान कर सकते हैं या किस्तों में भी भुगतान किया जा सकता है। ये बीमा पॉलिसी पर निर्भर करता है। स्वास्थ्य बीमा में सामान्यतः बीमारी अथवा हानि या चोट लगने पर जो व्यय खर्चा होता है ना, उसका या तो सीधा भुगतान कर दिया जाता है या भुगतान व्यय करने के पश्चात उसको चुकता कर दिया जाता है। ये बीमा, स्वास्थ्य बीमा की लागत और उसके द्वारा प्रदान की जो सुरक्षा, प्रदत्त जो सेवाएँ हैं या सुरक्षा जो बीमा पॉलिसी है उस पर डिपेंड करता है। वर्तमान में स्वास्थ्य बीमा मूल रूप से मेडिक्लेम पॉलिसी के रूप में प्रचलित है, जिसे जो है व्यक्ति या समूह, संगठन अथवा कंपनी को दिया जाता है। या आपने मेडिक्लेम पॉलिसी नाम आपने सुना होगा कि हमने मेडिक्लेम करा रखा है, है ना। तो मेडिक्लेम करने वाली कई कंपनियाँ हैं जो ये इस प्रकार का कार्य करती है। इसमें क्या होता है, मेडिक्लेम पॉलिसी हम ले लेते हैं, इसका एक मुश्त भी भुगतान प्रीमियम के रूप में कर सकते हैं या किस्तों में भी किया जा सकता है। और जब भी कोई ही हमारे कोई बीमारी आ जाए, है ना, कोई दुर्घटना हो जाए, है ना, तो उस समय जो खर्चा होता है हॉस्पिटल का जो भी है ना, तो वो वो पैसा जो है बीमा कंपनी जो है देती है, या तो सीधे कार्ड से भुगतान कर दिया जाता है या फिर बाद में उसका पेमेंट कर दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये स्वास्थ्य बीमा अभी बहुत प्रचलित है। नेक्स्ट है मोटर वाहन बीमा। मोटर वाहन बीमा भी एक सामान्य बीमा के अंदर आता है। इस प्रकार का बीमा बहुत लोकप्रिय है। आप जानते हैं ना, आज गाड़ी वगैरह हम टू व्हीलर फोर व्हीलर लेते हैं ना, तो उसका बीमा करवाते हैं ना, बीमा कराना अनिवार्य भी है, है ना। तो कभी कोई दुर्घटना घटित हो जाए, कोई गाड़ी की टक्कर हो जाए, गाड़ी को नुकसान हो जाए या किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, तो ऐसी दशा में क्या होता है, बीमा कंपनी हमको पैसा दे देती है, नुकसान जो गाड़ी का हो उसका भी हर्जाना दे देती है, या किसी थर्ड पर्सन को या व्यक्ति की मृत्यु हो गई हो तो उसका भी मुआवजा दिया जाता है। इस प्रकार की जो मोटर वाहन बीमा पॉलिसी वर्तमान में बहुत प्रचलित है और बीमा कराना एक तरह से अनिवार्य भी हो गया है, ठीक है ना। तो इस प्रकार की पॉलिसी के बारे में आपने सुना ही होगा कि मोटर गाड़ियाँ जिसमें two wheeler, three wheeler, four wheeler सभी आ जाते हैं, इन सब का बीमा किया जाता है। कभी भी कोई घटना घटित हो जाती है तो बीमा कंपनी उसका भुगतान करती है। नेक्स्ट है चोरी का बीमा।
चोरी के विरुद्ध भी हम बीमा पॉलिसी ले सकते हैं। इसमें चोरी के अंदर देखो क्या क्या आता है, देखो चोरी के अंदर चोरी है, ठगी है, सेंधमारी है, ताला तोड़ना है, इस प्रकार के जो कार्यों से कोई घरेलू सामान या संपत्ति की जो हानि होती है ना, तो इस हानि में देखो संपत्ति की हानि हो सकती है या व्यक्तिगत हानि भी हो सकती है। तो इसमें क्या होती है, जो वास्तविक हानि जितनी भी होती है ना, उसकी जो है क्षतिपूर्ति बीमा कंपनी के द्वारा की जाती है। यानी कि चोरी के विरुद्ध भी हम बीमा करवा सकते हैं, लेकिन इसकी कुछ शर्तें भी, जैसे हानि के समय बीमा योग्य हित होना आवश्यक है, भले पॉलिसी लेते समय न हो। यानी कहने का मतलब है, जब हम चोरी का बीमा पॉलिसी लेते हैं ना, तो जब हमारा नुकसान होता है ना, तब तो हमारा बीमा योग्य हित होना आवश्यक है, यानी कि उस समय का नुकसान वह हमारा होना आवश्यक है। आपको मैंने बीमा योग्य हित के बारे में बताया था। बीमा योग्य हित का मतलब ही होता है उसके रहने से हमको लाभ मिलता है, नहीं रहने से हमारा नुकसान होता है, यानी हमारा व्यक्तिगत जो नुकसान होता है या स्वार्थ जो होता है उसका, वो हमारा जो है नुकसान इसमें होता है, तो ही हमें पैसा मिलता है। लेकिन कब होना आवश्यक है? जब क्षतिपूर्ति हो रही हो, चाहे हमने बीमा कराया उस समय है या नहीं है, लेकिन क्षतिपूर्ति के समय होना आवश्यक है। दूसरा, इससे हानि का जो निकटतम कारण का सिद्धांत भी इस पर लागू होता है। बीमा कंपनी केवल उस विशेष प्रकार या निकटतम कारण से जिसके लिए पॉलिसी ली गई है उससे होने वाली हानि का भुगतान करने का वचन दे। देखो कई बार क्या होता है, हानि कई कारणों से होती है, लेकिन सारे कारण तो सम्मिलित नहीं किए सकते, तो जो भी उसका निकटतम कारण है वो ही माना जाएगा, अन्य कारणों से सब सभी कारण इसमें सम्मिलित नहीं किए जाते हैं। इस प्रकार से चोरी का बीमा भी करवाया जा सकता है। नेक्स्ट है पशुओं का बीमा। पशु बीमा भी एक सुविधा है, है। इसमें भी क्या होता है, बीमाकृत को जो है ये बैल है, भैंस है, गाय है या उनके बछड़े हैं जो है ना, उन पशुओं के मरने पर एक निश्चित धनराशि जो है प्रदान की जाती है। और इस संविदा के अंतर्गत जो है ये राशि पशु की दुर्घटना, बीमारी, प्रसव या गर्भधारण के कारण अगर मृत्यु हो जाती है तो बीमा कंपनी जो है इसका मुआवजा या क्षतिपूर्ति करने का वचन देती है। नेक्स्ट है फसल का बीमा। फसल का बीमा भी एक संविदा है जिसके द्वारा सूखा पड़ने पर या अकाल के कारण या बाढ़, सूखा या अकाल तो एक ही बात है, बाढ़ के कारण अगर कोई फसल नष्ट हो जाती है तो इससे किसानों को बहुत हानि होती है। तो इस प्रकार का अगर फसल का बीमा अगर हमने करवा रखा है तो हमें वित्तीय सहायता जो है बीमा कंपनी के द्वारा मिल जाती है। फसल बीमा आपने अभी ये बहुत सुना होगा। और फसलों में भी क्या सभी फसलों का नहीं होता है, कुछ फसलें जैसे चावल, गेहूँ, मक्का, तिलहन, दालें वगैरह ना, इनसे संबंधित जो भी नुकसान होता है ना, उसकी जोखिमों के विरुद्ध जो है सुरक्षा मिलती है। हमारे भारत में अभी सभी फसलों पर इस प्रकार की बीमा पॉलिसी प्रचलित में नहीं है। नेक्स्ट है खेल का बीमा। ये पॉलिसी जो क्या खिलाड़ी होते हैं, खिलाड़ी उनके खेल का सामान है, व्यक्तिगत हानि है और कोई दुर्घटना के कारण कोई भी जोखिम है, उसके लिए ये बीमा कराया जाता है। और इसमें जो है नामित या उसके साथ रहे परिवार के सदस्यों को भी इसमें सम्मिलित किया जा सकता है और व्यावसायिक खिलाड़ियों के लिए नहीं होता है ये, है ना? और इन, ये बीमा निम्न में से किसी एक या अधिक खेलों का भी करवाया सकता है, जैसे, है ना, बैडमिंटन है, क्रिकेट है, गोल्फ है, टेनिस है है ना? ये सारे इनमें से एक का भी करवाया जा सकता है या एक से अधिक का भी बीमा करवाया जा सकता है। यानी खेल का भी बीमा होता है इसमें, खिलाड़ी वगैरह को अगर कोई व्यक्ति, जैसे खिलाड़ी को कोई चोट लग गई है ना तो फिर वो खेल नहीं पाएगा ना तो इसका भी बीमा हो सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है अमर्त्य सेन शिक्षा योजना बीमा है। सामान्यतः बीमा कंपनी द्वारा ही जारी पॉलिसी आश्रित बच्चों के को सुरक्षा प्रदान करती है। यानी जो अभिभावक है ना, जैसे मान लो किसी की मृत्यु हो जाए तो उसके बच्चों के पीछे पालन पोषण के लिए, है ना तो ये बीमा पॉलिसी ली जाती है उनकी शिक्षा मतलब शिक्षा के लिए विशेष तौर से ये शिक्षा ये बीमा योजना है ना तो क्या है मान लो अगर किसी को कोई अभिभावक को कोई मृत्यु हो गई है या शारीरिक क्षति ऐसी पहुँच गई है या चोट के कारण उनकी मृत्यु हो गई है या विकलांग हो गए हैं तो ऐसे बीमा जो पॉलिसी होती है ना तो इसमें क्या होता है जो विद्यार्थी होते हैं उनके बच्चे होते हैं ना, उनको जो है पॉलिसी की अवधि तक जो है निश्चित धनराशि उनको शिक्षा के लिए जो खर्च होता है उसके लिए उनको दिया जाता है बीमा कंपनी के द्वारा। कहने का मतलब है अभिभावक के द्वारा ये पॉलिसी दी जाती है। अगर उनकी किसी दुर्घटना में मृत्यु हो जाए या विकलांग हो जाए तो उनके बच्चों की शिक्षा के लिए ये पैसा जो है दिया जाता है। और पैसा कब तक? जब उनकी पॉलिसी की अवधि तक, है ना, तो जब तक उनको उनके बच्चों की शिक्षा का खर्च उठाया जाता है। नेक्स्ट है राजेश्वरी महिला कल्याण योजना। ये पॉलिसी बीमाकृत स्त्री के परिवार के सदस्यों की दुर्घटना के कारण अगर मृत्यु हो जाए या विकलांग हो जाए, इसमें है ना एक या अधिक केवल स्त्रियों के लिए है ना, एक या केवल स्त्रियों के लिए ही ये होती है पॉलिसी। और इसमें क्या मृत्यु होने पर या विकलांग होने की स्थिति में सहायता प्रदान की जाती है, क्योंकि ये नाम ही इसका है राजेश्वरी महिला कल्याण बीमा, ये महिलाओं के लिए होती है। अगर किसी दुर्घटना में अगर वो विकलांग हो जाए, मृत्यु हो जाए उनकी, तो महिलाओं को जो सुरक्षा प्रदान की जाती है इस पॉलिसी के द्वारा। नेक्स्ट है सामाजिक सुरक्षा योजना। अब कुछ और योजनाएँ हैं सरकार की, उसमें अटल पेंशन योजना। ये योजना 18 से 40 वर्ष के बीच के व्यक्तियों के लिए होती है और व्यक्ति से ये अपेक्षा है कि वे 60 वर्ष की आयु तक तो क्या करें, अंशदान करें, नहीं पैसा जमा कराए, यानी कि प्रीमियम भरे, ठीक है ना। ये योजना वृद्धावस्था में पेंशन की सुविधा के लिए जारी की गई, यानी कि आप 60 वर्ष तक तो पैसा अंशदान करें, यानी पैसा जमा कराएँ कुछ, और उसके बाद में साठ वर्ष की आयु के बाद में उनको पेंशन के रूप में धनराशि मिलती रहती है, पेंशन के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। ये योजना बारह रुपये प्रति वर्ष, ये आपको पता होगा, थोड़े दिन, थोड़े साल, दो तीन साल पहले ही जो है प्रधानमंत्री ने इस प्रकार की योजना जो चालू की थी, जिसमें बारह रुपये साल की देनी पड़ती है प्रीमियम और दो लाख का दुर्घटना बीमा या विकलांगता बीमा जो है कवर इसमें शामिल है। और ये कोई भी जिसका बचत खाता ना, वह इस योजना में सम्मिलित हो सकता है, यानी बचत खाते में इस प्रकार की योजना का लाभ ले सकता है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जनधन योजना। ये ये भी जो है योजना जिसमें जीरो बैलेंस पर अकाउंट बचत खुल जाता है, यानी बचत खाता आपका खुल जाता है और साथ में जो है इसमें आपको डेबिट कार्ड भी मिल जाता है और इसमें एक लाख रुपए या तीस हज़ार रुपये का क्रमशः दुर्घटना बीमा, जीवन सुरक्षा कवर जो है शामिल इसके अंदर होता है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। ये योजना भी तीन सौ तीस रुपये प्रति वर्ष के प्रीमियम पर पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर उसके आश्रितों को और सुरक्षा कवच जो है उपलब्ध कराती है। और ये बीमा जो है अट्ठारह से सत्तर वर्ष की आयु का कोई भी व्यक्ति जो है जिसका बचत खाता हो इस योजना को चुन सकता है, ठीक है ना। ये सारी अभी पहले ही ये योजनाएं चालू की कुछ सालों पहले, ठीक है ना। तो ये थी सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के बारे में जानकारी, ठीक है। ओके, आज इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में। के टेक केयर, बाय।